नमस्कार गाइस, Bullish Bull Master में आपका स्वागत है। बात करेंगे कल मार्केट गैप अप हो रहा है, गैप डाउन हो रहा है या फिर साइडवेज हो रहा है। ओके गाइस, जैसा कि कल परसों तरसों आपको बताया था कि भी मार्केट में थोड़ा नेगेटिव है प्राइस एक्शन, जो कंटिन्यू मार्केट जो गिरेगा तो कंटिन्यू इस तरह से नहीं गिर सकता, मार्केट को फॉलो करना पड़ेगा, अपना ट्रेंड को मार्केट को फॉलो करना पड़ेगा। कल भी वीडियो में यही बोला, परसों भी यही बोला और आज सुबह भी यही बोला कि मार्केट कंटिन्यू इस तरह से नहीं गिर सकता, मार्केट को अपने को हायर हाई हायर लो बनाना पड़ेगा, ट्रेंड को पकड़ना पड़ेगा। जब तक मार्केट ट्रेंड में नहीं है तो समझ लो भाई कुछ लोचा है। तो मार्केट में ये रिवर्सल जो देखने को मिला, ये रिवर्सल आना ही था। और Bank Nifty ने तो भैया 200 ईएमए का टारगेट डन कर दिया, बैंकेक्स ने एक्सपायरी ने फायर कर दिया। कल गैप अप हो रहा है गैप डाउन वो भी जानेंगे। ओके गाइस, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर वीडियो पे चैनल पे आप न्यू हो तो बिल्कुल आप सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पे आपको ना अभी मार्केट में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, क्योंकि एडवांस वीडियो तीन बज के पांच मिनट हो रहे हैं। तो यहाँ पे मॉर्निंग में हमने ट्रेड प्लान किया था, आप देख सकते हो, ठीक है। nifty का भी अपने ट्रेड प्लान किया, ओवर ट्रेड नहीं किया, बट स्टूडेंट के साथ अच्छा फायर हो गया। और बात करेंगे गाइस, देखो यहाँ पे बैंक, Bank Nifty के लेवल्स भेजे आपको, देखो परफेक्टली जो लेवल्स भेजा था, सेकेंड लेवल भेजा था नौ बज के अट्ठावन मिनट, मतलब दस बजे आपको लेवल भेजा था, परफेक्टली वर्क हुआ। पचास हजार छह सौ सत्तासी के बाद में आप देख रहे हो इक्यावन हजार दो सौ के आसपास Bank Nifty पहुंच गया। nifty का लेवल एक्टिव ही नहीं हुआ, आप देख रहे हो तो nifty का लेवल परफेक्टली एक्टिव हुआ नहीं। और बात करेंगे गाइस mid cap nifty, वो पूरा साइडवेज हो गया। इस रेंज के बीच में ये जो लेवल्स भेजा था आप देख सकते हैं गाइस, अपसाइड का जो लेवल्स आपको भेजा था यहाँ पे देख सकते हो। nifty भैया अपसाइड कब जाएंगे, जब परफेक्ट रीटेस्ट हो जाएगा चौबीस नौ सौ दस के बाद, तो हम अपसाइड जा सकते हैं। बैंक इसके बाद जो एक्टिव हुआ बीस तीस पॉइंट के आसपास हमें मिला था, हमने ट्रेड को प्लान भी किया था। Bank Nifty का अपसाइड जो लेवल था पचास हजार छह सौ सत्तर का लेवल तोड़ेगा तो भैया हम अपसाइड प्लान करेंगे। परफेक्टली वर्क हुआ था गाइस। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, ठीक है ना। कोई पेड ग्रुप नहीं है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। ओके गाइस, सीखो और फायर करो। और कॉल पुट के लिए प्लीज किसी को भी फॉलो मत करना, कॉल पुट कभी भी आपको सक्सेस नहीं बना सकता। ओके गाइस, तो बात करते हैं सबसे पहले ग्लोबल मार्केट की। ग्लोबल मार्केट की अगर मैं बात करता हूं तो ग्लोबल मार्केट में इंपॉर्टेंट जो डेटा है जो हमें देखना है, यूएस मार्केट को अपन एक बार देख लेते हैं। डाउ फ्यूचर्स 210 पॉइंट प्लस में चल रहा है और यूरोपियन मार्केट भी अभी बुलिश कह सकते हैं, आप देख रहे हो यहाँ पे बुलिश दिखाई दे रहा है। गिफ्ट nifty आपका यहाँ पे 47 पॉइंट प्लस में आया है। अब कल क्या हो सकता है, कल का क्या सिनेरियो भैया मुझे दिखाई दे रहा है, यहां पे बात कर रहा हूं गाइस। कल है Finnifty की एक्सपायरी, कहां पे फायर होगा, कहां जैकपॉट लगेगा, वो भी हम बात करेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि गाइस Bank Nifty जो है ना, Bank Nifty वो परफेक्ट अपना 200 ईएमए तक आ गया। चलते चलते एक बुलिश एनगल्फिंग बनाता है सुबह, और बुलिश एनगल्फिंग को देखते हुए गाइस हम भी एक अपसाइड का ट्रेड प्लान कर लिया, जो कि अभी अगर किसने होल्ड का प्लान किया तो भैया वो डबल हो गई, मनी डबल हो गई यहाँ से। बैंकेक्स ने भी सेम सिनेरियो किया, Finnifty ने भी सेम सिनेरियो किया। आज मॉर्निंग में ऑलरेडी बता दिया कि जैसा Bank Nifty भागेगा वैसे ही बैंकेक्स और Finnifty भागेगा, जैसे nifty भागेगा वैसे ही आपका sensex भागेगा, इस चीज को ध्यान रखिएगा। मिड कैप की थी एक्सपायरी।
तो Bank Nifty मुझे दिखा रहा है, Bank Nifty मुझे जो दिखा रहा है भैया साइडवेज कह लो, नंबर वन साइडवेज को इसलिए ले रहा हूं क्योंकि अभी मार्केट थोड़ा रिवर्सल ले रहा है, अपने को एक दिन की और कंफर्मेशन चाहिए। अभी मैं ये कह सकता हूं मुझे Bank Nifty जो दिखा रहा है वो दिखा रहा है, मैं गैप अप कह सकता हूं साइडवेज। गैप अप इसलिए कहूंगा क्योंकि कल है Finnifty expiry, बड़ा गैप अप ना दिया तो ये साइडवेज गैप अप देने की कोशिश कर सकता है। तो ठीक है, अगर किसी को प्लान करना, this is for educational, educational क्योंकि यहाँ पे देखेंगे गाइस वन परसेंट इसने रिकवरी करी है, काफी अच्छी रिकवरी करी है Bank Nifty ने, और ये मुझे गैप अप की प्लानिंग दिखा रहा है Bank Nifty. अभी सिर्फ Bank Nifty दिखा रहा है, nifty का भी देख लीजिएगा। और Bank Nifty की पावरफुल जो रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है गाइस, मुझे अब दिखाई दे रहा है जहां पे मार्केट ओपन हुआ था वही अपने को लेवल दिखा रहा है। पहले मार्केट ये लेवल तोड़ नहीं पाया था। इंपॉर्टेंट जो लेवल है भैया इक्यावन हजार तीन सौ का, इक्यावन हजार तीन सौ के आसपास ओपन होता है और मार्केट फिर वापस डाउन आने की कोशिश कर सकता है। याद रखिएगा कंटिन्यू एक तरफा वापस अब अपसाइड जा रहा है, टू हंड्रेड ईएमए के ऊपर है, हो सकता है साइडवेज गैप अप अपने को देखने को मिल जाए, इस चीज को ध्यान रखिएगा। और दूसरी बात यह कि Finnifty की भैया कल एक्सपायरी, तो Finnifty में यहाँ पे इसने भी 200 मूविंग एवरेज को परफेक्टली यहाँ से ब्रेकआउट मारा और एक अपने को टारगेट और दिया है। Finnifty भी वापस इस जोन में ओपन होते हुए नजर आएगा। याद रखिएगा ओपन होने के बाद गाइस रिवर्सल भी देखने को मिल सकता है और अपसाइड भी देखने को मिल सकता है। कल इसकी एक्सपायरी है तो साइडवेज भी कर सकता है। और साइडवेज मैं इसलिए बोला गैप अप साइडवेज क्योंकि कल इसकी एक्सपायरी है Finnifty की, तो मार्केट ट्रैप कर सकता है, इस चीज को हमें देखना पड़ेगा गाइस। देखो उस दिन भी फेक ब्रेकआउट दिया था Finnifty ने और दूसरे दिन देखो साइडवेज ओपन हो गया डाउन साइड। तो हमें ट्रैप से बचना है। ट्रैप से बचने के लिए क्या करना होता है, हेजिंग प्लान करना होता है। हेजिंग कि हमें कॉल साइड श्योर है तो कॉल का इन द मनी ले लिया और पी का ओटीएम ले लिया, तो हेजिंग प्लान करते हैं। This is for educational, याद रखिएगा, ठीक है ना। कल देखना गैप अप होता है कि नहीं होता है Bank Nifty और अपना Finnifty. बात करेंगे गाइस nifty, तो nifty यहाँ पे 900 का लेवल तो तोड़ दिया है, लेकिन अब थोड़ा सा रेंज से बाहर निकल जाता है इस रेंज से, तो हम कह सकते हैं कि कल अपन 25,000 के आसपास इसका भी ओपनिंग होने की कोशिश करेगा। nifty भी बुलिश है, अगर नेगेटिव न्यूज़ नहीं आएगी तो कल मार्केट साइडवेज गैप अप कह लो या फिर गैप अप कह लो, कल मार्केट में गैप अप होने के फुल्ली चांसेस रहेंगे, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे मार्केट अपना ओपन होने की कोशिश करेगा। इन्हीं लेवल्स पे हम ट्रेड करेंगे। मैं चाहता हूँ वीडियो छोटे से छोटा बने, क्योंकि मॉर्निंग में आठ बजे आपके लिए वीडियो बना ही देता हूँ कि किस तरह से ट्रेड का प्लान करेंगे, क्या करेंगे। बाकी ये सेम लेवल्स रहेंगे गाइस, ओके, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। वीडियो मैंने बहुत छोटा बनाया, पाँच मिनट का बना है। Okay, thank you.